प्रोजेक्शन प्रोजेक्शन अरो डियेक्शन को साइन्स रो डियेक्शन रेशियोस को रिलेस्टन अरो मले यो बन्ना अगाडी को क्लास मा गळा आगुछुू खैल जो आज़ा मा फोस्ट मा leenth of प्रोजेसं प्रोजेक्शन वाने क्यो रइसको length करें तुरी ।का सरी find out गाने कुणे लाइन को थो बारें मा आज़ा मा पड़ाओ देछे फोस्ट मा प्रोजेक्शन वाने गुड पुजां और यो projection is फाइंड आउट गरने कुने लाइन को त्यों बारे मा आजम मा पड़ाम देशो फर्स्ट मा प्रोजेक्शन वाने को के रहेचा त्यों बुजाँ अनि यह प्रोजेक्शन संगा इलेटेट दुए योडा थेवरम अरू अत्वार इलेसन अरू छा एलाई प्रूफ गरनाऊला 所以 projection of a line रो projection of a point आमरी दुएठा कुरा आऊंशा खुणेबने line और point को projection cd वण्ये line मा आमरी ड्रोजेक्शन पिए अ संगा पर्पेंद्रिकुलार उने गरियरो इवडा line आमी ड्रोघ गरंशा धार इलेख वाशं त्योंकि बाय, projection of a point on a line योजे point कुर projection line मा क्यों हुदु रही चा? point नहीं हुदु रही चा अब आमी second मा की पर्चमा बन्द है कि दी projection of a line on a line योड़ा line चा A B A B बन्ने line कुर projection CD मा क्यों चा? योकुरा बुजाँ पहला जसरी अगी माले बने हनुशा A कुर projection a ड्यास बहिए CD मा B कुर projection फेरी की उन्षो ता? b ड्यास उन्षो यो c d बन्ने line मा रैट? यो point कुर projection a ड्यास तो B point कुर projection b ड्यास उधोर रही चा थे o च zwe point कुर projection line मा क्यों बए yon point नहीं बए अब आ यो line कुर projection निकलन को लागी चा u point कुर projection जुन A-B-S फर्म बहगुँछ, यो A-B-S बने को प्रोजेक्शन अफ A-B on line CD, line CD मां A-B को प्रोजेक्शन कती होदो रहीच, A-B-S उदो रहीच, ओके, अब एसे लाइ लिए रह, A-B-S को वैलू, A-B कोस ठीटा होंच, बने योडा रिलेशन प्रूफ गर दाइच, ओके, य येशको प्रोजेक्शन, A-B कोस ठीटा को येल पले, आमी फाइट गरना सक्षोंग, आने येशको पोइंट रह, येशको डिरेक्शन कोसाइनच दिएगो, शावने आमी यो फार्मला बाट, A-B-S फाइट गरना सक्षोंग, यो पुरालाई मां प्रूफ गरना होँछ, येला येरो, ओके, इसको प्रूफ मा, फास्ट मा, मा येटा फिगर बना होँछ, जुन फिगर, A-B-S इसकाल दू, A-B कोस ठीटा प्रूफ गरना होँछ, आमी फास्ट को प्रूफ मा, येटा फिगर मेले यानी रोबना है, AB रोबना होँछ, AB रोबना होँछ, रो CD रोबना होँछ, AB को प्रोजेक्शन CD मा, आमी फाइन आउट गर द情श, A-B-S is ग sought to AB कस ठीटा, यह दियोटा लाइन ले बनाको जूने एंगल चंक यहला हमी क्ये भांचे थिटा भाणशो ठिटा रू ए बाट पोर्पेण्डरिकूलर ड्रोह गरो हम रानि रू रनि यह यह पोर्पेण्ड़ क्योट घ्याश अबस दो लीजोट İs destruction लाइन आम ले यहां ड्रा गर्यों बने, पर्पेंडिकुलर लाइन लेट से एयां ड्रा गर्यों बने, यो एंगल ठीटा, यो एंगल पनी किया हुन्सा, ठीटा उन्से कि निकी यो लाइन रहे यो लाइन तो प्यारल सा, प्यारल सा बने, कोर्रेस्पंडिंग अंगल हुन्स तो यह कुराल है पहला आमें एक्स्प्लेन गर सो तो लेट ठीटा बी दे एंगल बिट्वीन ओके A, B and C, D A, B रो C, D वी इसको एंगल ला है आमें के बने हो ठीटा बने हो अब अब ड्रा गरों कुन-कुन ड्रा गरे है अब आम आनी B, B राश A आम पर्पेंडिकुलर टो B, B राश So, ड्रा A, A डाश and B, B राश पर्पेंडिकुलर टो C, D A, A डाश, B, B राश, C, D संगा पर्पेंडिकुलर आमें ड्रा गरें हो बने Then, A डाश, B डाश will be प्रोजेक्शन आफ A, B प्रोजेक्शन आफ A, B on C, D तेक्शा? आमने A बाट रो B बाट A, A डाश रो B, B डाश पर्पेंडिकुलर ड्राव गर्यो बने The foot of the perpendicular A डाश रो B डाश जोइन गरदा खेरी जुने उडा लाइन आँछ अथा जुने उडा दिस्टेंश आँछ तेला आमी प्रोजेक्शन पंदो रहेशों और फेर आमी A पर्पेंडिकुलर तो B, B डाश अल्सो रो ड्राव एम पर्पेंडिकुलर तो B, B डाश शाच दा यो पर्पेंडिकुलर ड्राव गर्ने हो बने यो A, C, A डाश रो B, A, M एक्वाल रो अंगल A, C, A डाश इसकाल स्टु एंगल B, A, M एक्वाल स्टु ठीटा यो जे का बटायों? फिगर बटायों आमले यह लेगो फ्रम फिगर, ठीक्शो? अब यो हमी कस्टीटा को फर्म मा निकाल देशों या राइट एंगल फर्म बागु सो यह समा हमी कस्टीटा अप्लाइगोर जो इन ट्रेंगल A, B, M इन ट्रेंगल A, B, M कस्टीटा उक्वाल स्टीटा प्लाइगों कस्टीटा वनीपची B अपन यह पस अपन इस अपन हीपुतनिस so am upon ab byu am upon ab byu or cos theta is equals to fairy am co length a dash b dash co length same so so we can write a dash b dash upon ab because am is equals to a dash b dash therefore a dash b dash is equals to ab cos theta right we have a dash b dash to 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 a dash b dash so we have a projection to be able to prove now we have a second relation to proof or second formula prove projection second formula figure sally is equal to figure a figure कर लए एरू यो फिगर मा अब यले सेकेंड मा की बनेगो छा बन दा ए खेड़ी याल मियान बनेगो शीदी को डिरेक्षण को साइन छा सीदी को डिरेक्षण को साइन से याल मन छा रो ए-x1-y1-z1-bx2-y2-z2 छा यू दियेगो शाओ, अब पोइंट रा डिरेक्शन को साइनज दियेगो शाओ बने, प्रोजेक्शन को सारी फाइन डाउट गाने यो तकी बहुए, एबी को डिस्टेंस रा कोस छीटा दियेगो साओ बने, अथो एंगल था साओ बने, मात्रे आमी यो फार्मुला बाट प्रोजेक्शन फाइन डाउट गाने साग्यों अब तिसको लागे, फार्मुला आमी येसे को एल्प लिने हो, येसको लागे आमी कोस ठीटा को एल्प ले, कोस ठीटा बने गोजाए, एंगल बीट्वेन टू लाइन्स, जुन डिरेक्शन को साइन्स को फर्मा होंचा, एंगल बीट्वेन टू लाइन्स को फार्मुला को पर आमें कोस ठीटा निकाल चोंग और कोस ठीटा को वेलव एसमा लागे राख्यों बने A डास B डास आए ने आलशा ओके So AB को पहला आमें डिरेक्शन कोसाइन्स निकालाँ रज सी डी को डिरेक्शन कोसाइन्स गिवन नाइचा Right? So AB को डिरेक्शन कोसाइन्स डिरेक्शन कोसाइन्स अफ लाइन AB यहला आमें यालवान यामवान र यानवान ले डिनोड गर्यों बने इसको टू पोइंट देगो चाह बने डिरेक्शन कोसाइन्स निकालने फोर्मुला X2-X1 अपन AB Y2-Y1 अपन AB and Z2-Z1 अपन AB Y1-Y1-Y1 अथवा AB लाइन को डिरेक्शन कोसाइन्स अब डिरेक्शन कोसाइन्स अफ C-D and direction कोसाइन्स अफ लाइन C-D यहला आमी Y2-Y2-Y2 यान्टू ले डिनोड गर्यों यह तह याले में दियेगे इसा क्वेशन मा यह यहाले में आर दिरेक्शन कोसाइन्स अफ लाइन C-D यह तहेगो अब since angle between two lines cos theta अगो formula उन्झा L1-L2 plus M1-M2 plus M1-N2 equals 2 L1 अगो केशा x2-x1 upon ab x2-x1 upon ab times l2 बने को y2-y1 upon ab अने अरको छह याम plus z2-z1 upon ab राम रो अरको यान टू छह यान यान बाट 1 upon ab अमले कमन लियो बने कियो उने बो r times x2-x1 plus m times y2-y1 plus n times z2-z1 यह बने को cos theta को वैलू ओके हम यह लाई relation 1 लेखें हो बने so from 1 from 1 a-b- is called to ab cos theta वैलू आम यह पूट गर दियो यह बाट 1 over ab अने यह केश r times x2-x1 plus m times y2-y1 plus n times z2-z1 यह सरे आमे cos theta को वैलू में आ राक्यों ab रह ab cancel बायो therefore a-b- is called to r times x2-x1 plus m times y2-y1 plus n times z2-z1 यह सरे आमरो projection को और को फार्मुला यह सरे बाट द्रेव गर यह हो triangle between two lines को यह पलियो okay direction cosine सरू दिये गो सा हो ने angle between two lines को फार्मुला हो यह रा projection element दिये गो सा दियोड़ा point दिये गो सा बने आमी यह फार्मुला को यहल्प ले projection find out गरना साख दो रहे छो ठीक सा ओके और को यह अबड़ा ठेवरों अथवा concept हे रहों angle between two lines दियोड़ा line को angle को सरी find out गरने तिसको जुना आमरो फार्मुला हो cos theta is equal to l1, l2 plus m1, m2, plus n1, m2 तिला आमी proof गर देशों प्ला इसको proof मा इस्ट्रेटमिनले की बनी को सा दो दियोड़ा line को direction cosine सरी दिये गो सा ab रो cd बने line को direction cosine सरी दिये गो सा रतियो दियोड़ा line 20 को angle theta सा ओने how to find the angle between them तिला चे आमी theoretically प्रोफ गर देशों यह बना आगारी जोना आमी प्रोजेक्शन को concept राथवा definition भूजियों ते definition को help ले आमी यहलाए proof गर देशों ओके इसको लागे यहँड़ा figure बनाँ आमी origin x-axis y-axis r z-axis आमी थ्री डायमिन्स अनमा गोई रागुशों coordinate in space totally so यह बाट यहँड़ा line a-b ड्रोग अरो ठीक्शों rorco line c-d ड्रोग अरो c-d अब आमने यह द्योड़ा line अरू space माँशों यह द्योड़ा line अरू को angle को सरी find out करने यह बनने कुरा ते यह formula आमी द्राइब गरना चाहाँ देशों यहँड़ा a-b बनने लाइन चाहाँ यहँड़ा c-d बनने लाइन चाहाँ यह द्योड़ा line ले बनाको एंगल ले आमी ठीक्टा मेजर गर्शों अब जुनरी बनना अगाड़ी को क्लास माँ पनी मही ले बने गर्शों लाइन को एंगल मेजर गर्शों बने तियो लाइन संग प्यारल उने गरी औरको लाइन आमी ओरीजिन माँ ड्राइब गर्शों रवा थ्यो ओरिजिन ले बना को एंगल लाइन हों अठीक्टा मेजर गर्शों किने गी प्यारल लाइन संग बनाको एंगल किया के होंच याज़ और खिसी ज्ञार ओर। योधा लाइन आमी याद द्राइब गर्शों two मांन दयो यजी रही OP1 र다 OP2 ठीक सा ये संगा प्यालोल उनने गरी ये ये लाइन ड्रौा गरनू परे। ये संगा प्यालोल उने गरी ये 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 लाइन ड्रौा गरनू परे। ठीक सा आ कि ये बbaneक एक्सप्प्लेन गरties लेट छिटा बी दे angle between two lines a b and c d whose direction cosines are direction cosines are l1, m1, n1 and l2, m2, n2 respectively a b, c d, line of angle theta, direction cosines l1, m1, n1 and l2, m2, n2 okay our draw op1 parallel to a b and op2 parallel to c d through origin origin such that the angle between op1 and op2 is theta and l1, m1, n1 and l2, m2, n1 are direction cosines direction cosines of op1 and op2 respectively okay our next question is, a b is direction cosines l1, m1, n1 and l1, op1 is direction cosines of c d is direction cosines of op2 is direction cosines of op2 is the same let p1 x1 y1 z1 and p2 x2 y2 z2 be any points and there will be two points so suppose we cannot see the points which we can see the one दरबने आमलाई पोइंट लिए रहा त्यों पोइंट लाए प्रोजेक्शन को जुन फर्मुला चा त्यों प्रोजेक्शन को फर्मुला यहाल बले आमि इसको एंगल्स फाइंड आप गरना यहल गान छो अब यह द्योड़ा P1 र P2 को क्या आए दा पोइंट सरू आम ले सपोज गरियो अब O P1 र O P2 को डिरेक्शन कोसाइन सरू यहाला में यान को फर्मा आमला है थाचा अब पोइंट्स को फर्मा बनी आमी डिरेक्शन कोसाइन सरू लेखनू बर्शा let P1 and P2 be any points and denote O P1 equals to R1 and O P2 equals to R2 O P1 को लेंख लाए R1 र O P2 को लेंख लाए R2 अमला यहाली एक्ष्प्रेस गरना साजी लोगस बने र O P1 र O P2 लाए R1 र R2 ले आमी डिरेक्शन कोसाइन सरू O P1 in terms of points okay so now direction cosines of line O P1 O P1 को दिरेक्शन कोसाइन सकती है याल 1 याम 1 यान 1 याल 1 याम 1 यान 1 इसको formula X2-X1 by O P1 Y2-Y1 by O P1 and Z2-Z1 by O P1 ठीक्षा अब यास बाड़ा O P1 मा याता P1 कोती है O ता ओरिजिन हो ठीक्षा P1 कोती है X1 Y1 Z1 P2 कोती हो X2 Y2 Z2 या बाड़ा X2-X1 बाड़ा X1 by R1 याक Y1 by R1 Z1-0 Z1 by R1 अब फेर दिरेक्षान कोसाइन साफ लाइन O P2 याल 2 याम 2 यान 2 बाड़ा दो formula is same X2-X1 by O P2 नू पर्यो Y2-Y1 by O P2 Z2-Z1 by O P2 अब फेर O P2 मा X2-X1 बाड़ा X2-0 बाड़ा X2 by R2 अनि और को Y2 by R2 अनि और को Z2 by R2 योचे अमला पहुची होईले चाइन छो ते बाड़ा पहला निकाली राखेगो अब आमी के गर्शों वहन दागरी प्रोजेक्शन को याल पलेन छो फ्रम फिगर अब आमी याँ फेर यही फिगर लावली केती मोडिफाई करें रो मैं याँ साइड मा देहाँ छो कुस्त बान दाखेरी OP2 वानने योटा लाइन छो OP1 वानने को अरको लाइन छो एई लाइन ले मले याँ राख देगो OP2 रो OP1 OP2 को OP1 मा उने प्रोजेक्शन के उन छा तावब अगी प्रोजेक्शन को डेफिनेशन को इसाब माम दे एरे ने पर्पेंडरिकुलर जोन P2 संगा पर्पेंडरिकुलर उने लाइन को डेखला आमे लेट से Q मानो यह Q अईले आमी संगा छाएना Q मानियो बने OP2 को OP1 मा उने प्रोजेक्शन के उन छा यो OQ उने बाएके यो ता पोइंट O नाई छा यो लाइन मा पने छा यो पोइंट संगा पर्पेंडरिकुलर उने औरको पोइंडरिकुलर उने औरको पोइंडरिकुलर आमले खोजी राखनू पर या यो आफे पर्पेंडरिकुलर सा अब याग P2 संग परपेंडिकुलर उने लाइन नामले और को पोईंट क्यू खोजियो बने OQ बनेको OP2 को प्रोजेक्शन OP1 मा फेर एक फेर OP2 को OP1 मा उने प्रोजेक्शन के चा OQ चा यो एंगल काती चा ठीटा चा यो फिगर बाटा OP2 बनेको पार 2 चा फेरी So, the projection of The projection of OP2 on OP1 equals to अगे आमने प्रोजेक्शन फार्मुला जसतो AB को प्रोजेक्शन CD मा आमने जुन A-B-D-S बनेरा आमने निकाल थे हो क्योंक वाती हों थे हो AB कोस ठीटा हों थे हो इने बना को एंगल ते आइडिया बाटा अब ओक्यू अथा ओक्यू अथा ओक्यू बने नौलेखी बनी होंच projection of OP2 on OP1 OP2 को OP1 मा उने projection AB कोस ठीटा बागो जसतो अईले OP2 कोस ठीटा हों निकाले हो OP2 कोस ठीटा OP2 अने को फेरी कती ठीटा R2 चा R2 कस ठीटा अब फेरी projection अईले हमले अंगल को फर्मा निकाले हो अब projection point को फर्मा अल्सो the projection of the projection of OP2 on OP1 equals to अब इसको पोइंट इसको ओर ओरिजिन अनि इसको पोइंट P2 चो X2 Y2 Z2 इसको डिरेक्शन को साइन्स L1 AM1 Y1 6 बने क्यों उने बहेता L1 आम लेक्शने L X2 minus X1 राइट अथ फर्मा लेक्शन लेक्शन चो माँपेला L X2 minus X1 plus AM Y2 minus Y1 plus AN Z2 minus Z1 इसको यहल पले L1 U line OP1 line को डिरेक्शन को साइन्स L1 X1 X2 बने OP2 को पोइंट अरू X2 minus 0 X2 minus 0 अनी Y1 Y2 minus 0 अनी Z2 minus 0 राइट Y1 times Z2 minus 0 यह बनी प्रोजेक्शन अफ OP2 ने यह बनी प्रोजेक्शन अफ OP2 ने यह यह दियोडा लाइटा आमी इक्वेट गारन मिलियो ठीक्शा यह दियोडा लेशन ले अनी इक्वेटिंग अन इक्वेटिंग इरे माती र2 cos theta तला L1 X2 plus Y1 Y2 plus Y1 Z2 हमेद cos theta value निकाल ले हो यह R2 लाइटा राखियो बने cos theta equals L1 times X2 by R2 plus Y1 times Y2 by R2 plus Y1 times Z2 by R2 equals to X2 by R2 अनी काला है X2 by R2 अने R2 यह L1 ता L1 नहीं इसको ठाव मा L2 plus Y1 Y2 plus Y1 Y2 यह बड़े Y2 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 value X2 by R2 Y2 by R2 Z2 by R2 स तियो value यह ठाव मा अमने replace गरने हो बड़े L1 L2 plus Y1 M2 plus Y1 N2 प्रूब बड़े therefore cos theta equals to L1 L2 plus Y1 M2 plus Y1 N2 ठीक्सा प्रोब्ड ओके सो मली बड़े आले projection को idea पायो बड़े अमी angle between two lines पनी सोजिले संग प्रूफ करना सखदू रहीश तिसको लागे projection को दूड़े idea अमले चाहे योड़े angle को फर्मा योड़े direction cos पो point को फर्मा ये बड़े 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 लाइन S को 2 स S को length 3 ये दिये गो ये प्रोजेक्शन प्रोजेक्शन ये दिये गो ये अब alpha beta gamma with x y and z axis respectively also let a- b- a- double- b- double- and a- triple- b- triple- dash each are projection of a- b on x-axis y-axis and z-axis respectively respectively okay अब आमला कोईचन ले दिये गो तो then we have a- b- बड़े 6 a- double- dash b- double- बड़े 2 a- triple- b- triple- 3 projection को length धियाएगो अब projection definition बाईदाएज बाईज बाईज देफिनेशन अगारा तो देफिनेशन अगारा जिस्टाइज जिस्तो इसलो फेरें यहां एकशिसमा मत्राखे राहे रहे हैं। यहां A B से अश्को प्रोजेक्शन कटिए उन्छ? A दाईज बीज़ दाईज शी था So, by the definition of projection, A dash B dash is equals to AB cos alpha. alpha degree बनागोशा इंद, right? A x x संग तो इले alpha बनागोशा एंगल, इले x x संग बनागोशा एंगल कती हो? alpha हो. So, AB cos alpha, यहाबटे क्या आयो? A dash B dash बनागो 6 is equals to AB cos alpha. यहुटा relation. फेरी, A double dash, B double dash बनागो, y x संग बनागोशा इले, y x संग यो लाइन ले, beta बनागोशा, AB cos beta. A dash B dash संग 2 equals to AB cos beta. And similarly, A triple dash, B triple dash is equals to AB cos gamma, z x संग बनागोशा एंगल, cos gamma, A triple dash, B triple dash, C3 दियेगोशा, AB cos gamma. तीनोडा relation यहां बढ़ायो. अब यह तीनोडा relation लाइन में, adding and squaring गरो. So, squaring and adding, equation 1, 2, and 3, we get 6 square plus 2 square plus 3 square equals to AB cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma. यह काती बढ़ायोच, 36, 40, 49. 49 equals to AB square into 1. यह cos square alpha, cos square beta, cos square gamma को समत 1 हुन्छ. इने यह direction cosine सा रोएंदा, ओके? direction cosine में, याली square, यामी square, यानी square 1 हुन्छ. यानी रामी रिजर मां लेखों, cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma is 1. Therefore, AB equals to काती आयो, 7 unit हुन्छ. अमला length of AB बने हुन्छ. So, length बने हुन्छ. आमीं positive length हुन्छ. So, AB काती आयो, 7 unit हुन्छ. 7 units. अमला शुरुमा, find the length of the line बने हुन्छ. length of the line आयो. अब direction cosines. अगे बखर बने हुन्छ. cos alpha, cos beta, cos gamma. तियो लाइन ले, x axis, y axis रो z axis अंग बना को angle हो. cosine angle हो. पने तिसे लाइन आमीं direction cosines बनने हुन्छ. So, direction cosines निकालना को लागी. आमीं cos alpha, cos beta, cos gamma निकाले. यो तिनोड़ा equation माँ, a, b को value लागे रो राग देने. Now, for direction cosines, for direction cosines from 1, 2, and 3, we have, eh? आमीं निकाले दिनोड़ा हो. Cos alpha equals to 6 over a, b, 6 upon 7. yam is called to cos beta that is 2 upon a b 2 upon 7 and yan equals to cos gamma equals to 3 upon a b that is 3 upon 7 okay so I am sorry direction cosines find out where you length of line a b find out you say key by the projection concept use girl projection formula use girl projection Diego saw I mean length of a b you know line cool and that is good direction cosines find out governor's okay okay about the next example example number two ma if points p and q I'm the Diego sir find the angle that op makes with oq when o is origin or figure on the origin so I need p or q d a go so I'm the op or oq b square angle find out governor's so I'm work hard angle between two lines proof that you okay so angle between two lines go concept but I'm unique as I'm so points as a origin one is 0 0 0 by alyo p d a go so 1 1 1 minus 2 and q d a go so 2 1 1 so given points are given points are origin p and q 0 all around the two is a we know that now we have to choose the function of the one so to say that we just have to prove out that this function is not a parallel on this is the one of the two plus am on am on am two plus am1 yam 2 eam 2 Eam 1 and to prove our the other person with this function of the earth here we know the to be clear of it that can be लेंथ निकालनो पर सो, डिरेक्शन को साइन को फार्मुला, x2-x1 by Ops तो खाल को सो, okay, so here Ops equals to root under, Ops को distance, 1-0 को square, plus 1-0 को square, plus minus 2-0 को square, that is 1 plus 1 plus 4, is called to root 6 आयो, अनि Oq को length, को तिसा 2-0 को square, plus 1-0 को square, plus 1-0 को square, यो पनी root 6 आयो, root under 4 plus 1 plus 1 is called to root 6 unit साय, दो बेको length को कती आयो, root 6 आयो, अब डिरेक्शन कोसाइन्स of line O, P यहला, आमी L1, M1 यान वान ली दिनोड गरों, x2-x1 अपन O, P y2-y1 अपन O, P z2-z1 अपन O, P so, 1-0 अपन root 6 1-0 अपन root 6 minus 2-2-0 अपन root 6 बनेगो, कती आया, 1 by root 6, 1 by root 6, minus 2 by root 6, अणि फेरी, and direction cosines of line O, Q, यहला, आमी L2, M2, यान 2 ले दिनोड गरों, x2-x1 अपन O, Q नेगो, हमले O, Q को निकाल देशा हूँ, Y2-Y1 अपन O, Q Z2-Z1 अपन O, Q O, Q मा एरों, 2-0 अपन root 6, 1-0 अपन root 6, 1-0 अपन root 6, बनेगो, 2 by root 6, कमा 1 by root 6, कमा 1 by root 6, L1, M1, यान 1, रो L2, M2, यान 2 आयो, अब आमी एंगल निकालों, since, cos theta equals to, L1, L2, plus M1, M2, plus, यान 1, यान 2, फिल रहा हम दो, 1 by root 6, into, 2 by root 6, plus, 1 by root 6, into, 1 by root 6, plus, minus 2 by root 6, into, 1 by root 6, यह बनेगो, 2 by 6, यह बनेगो, 1 by 6, यह बनेगो, minus 2 by 6, यह रहा हम दो, काचियो, बनेगो, cos theta का दिया आया, 1 by 6, यह बनेगो, theta equal to, cos inverse, 1 by 6, 6, answer, यह बनेगो, theta, अथव एंगल, दियोटा लाइन को, point रुआ माइज, कोडिनेटा, अरुआ थाषव, बनेगो, आजो, आजा को क्लास मा आमें प्रोजेक्शन सिख्यों, एंगल विट्विन टू लाइन्स कसरी फाइंड आउट गरनें तेवपनी सिख्यों, राइट आजा क्लास एतीने गरो, अब नेक्स्ट क्लास मा फेरी इसको अरु पनी इग्जाम्पल अरुषा तो एक्जाम्पल अरू लिये रो मा आउने नहीं चो आचको लागे यो वीडियो मा अथो यो क्लास मा नवजेको केक कुरा अरू छाओ बने कमेंट बक्स मा लेक दिनुवाला रो वीडियो लाइ जती सकतु शेयर गरे रो तेरे बन्दा तेरे कॉलेज को इस्टुएंट अरुगो मा आच पुराए दिनुवाला बन्दे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब गर्नाचे नोगिट्स अनुवाला ए थैंक्यू सो मच